हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Amit Moto vlogs के अंदर। I hope आप सभी ठीक होंगे। तो आज की वीडियो में अपन yamaha की MT one five version two point के मीटर कंसोल के बारे में बात करेंगे। इसके मीटर के बारे में रिव्यू बताने वाला हूं, जो कि 2024 मॉडल है, नया वाला। उस मीटर में आपको क्या-क्या देखने को मिल जाता है तो आइए जानते हैं। इससे पहले आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले चाबी लगा के स्टार्ट करते हैं। चाबी कुछ इस तरफ में मिल जाएगी। चाबी ऑन करने के बाद में देखते हैं कैसा लगेगा ये मीटर। चाबी ऑन करने के बाद में कुछ इस तरह का फेस मीटर आपको देखने को मिल जाता है। मीटर का फेस कुछ इस तरह का है, जिसमें इस तरफ में आपको वो जो ग्रीन कलर की लाइट मिल रही है, ये न्यूट्रल की लाइट देखने को मिल जाती है। इसके नीचे आपको टीसीएस की लाइट देखने को मिल जाती है। जी हाँ दोस्तों, ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम, जो कि एक सेफ्टी फीचर है दोस्तों। बाकी आगे बात करते हैं, इस तरफ में आपको मीटर के टर्न बाय टर्न इंडिकेटर वाला ऑप्शन देखने को मिल जाएगा दोनों तरफ में। नीचे दोस्तों आपको जो येलो कलर की लाइट मिल रही है, ये एबीएस की लाइट देखने को मिल जाएगी। बाकी मीटर में आपको क्या-क्या देखने को मिलता है डिजिटल मीटर के अंदर बीच में, तो इसमें आपको स्पीडोमीटर देखने को मिल जाएगा, जो कि आप जीरो देख पा रहे होंगे। ओडोमीटर आपको देखने को मिल जाएगा, ट्रिप देखने को मिल जाएगी। हाँ जी हाँ दोस्तों, ट्रिप मीटर मिल जाएगा। ए प्लस बी दोनों आपको मिलने वाले हैं। लेवल स्टेटस देखने का मिल जाएगा इसके अंदर। मेंटेनेंस का आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। कॉल एसएमएस अलर्ट मिल जाएगा। ब्लूटूथ की कनेक्टिविटी आपको इसमें देखने को मिलेगी दोस्तों। गियर पोजीशन शिफ्ट आपको देखने को मिल जाएगा इस बाइक के अंदर। काफ़ी ढेरों सारे फीचर्स आपको इसमें देखने को मिलेंगे। और इस तरफ में आपको एक बटन दिया गया है, जो कि मोड का बटन देखने को मिलता है। मोड और सेट दो बटन आपको, दोनों बटन इस तरफ में देखने को मिल जाते हैं। बाकी दोस्तों बात करते हैं इस बाइक में कौन-कौन से बटन मिलते हैं। तो इस तरफ में आपको एक बटन गौर कीजिएगा, बीच में आपको जो हॉर्न का बटन दिया गया है। जी हाँ दोस्तों, मतलब नॉर्मल बाइक्स के अंदर हॉर्न का बटन नीचे और इंडिकेटर का ऊपर दिया जाता है, लेकिन इस बाइक में कुछ अलग किया है yamaha कंपनी ने। तो इस तरफ में दोस्तों किल स्विच आपको देखने को मिल रहा है, इंजन किल स्विच, और नीचे आपको सेल्फ का बटन नॉर्मली देखने को मिलता है। तो ये था दोस्तों 2024 मॉडल का रिव्यू, मैंने कंसोल के बारे में आपको बता दिया है। तो दोस्तों ये आपको कैसी लगती है बाइक, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर से बताइएगा। और इस बाइक का फुल रिव्यू भी काफ़ी जल्दी चैनल पर आने वाला है, तो देखिएगा जरूर उसको भी। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अपन नेक्स्ट वीडियो के अंदर।